Jamia Millia higher secondary school Tilai Bazar Ghinpur Prayagraj की सामाजिक विज्ञान ऑनलाइन क्लास में स्वागत है। मैं हूं आशीष गुप्ता। तो बच्चों आप लोग अच्छे हैं, ठीक ठाक है ना? तो चलिए हम लोग हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, समकालीन भारत भाग दो के अंतर्गत भूगोल पढ़ रहे हैं। तो भूगोल के अंतर्गत जो हमारा दूसरा चैप्टर था वन्य एवं वन्यजीव संसाधन, तो उसके अंतर्गत हम लोगों ने देखा कि पिछले क्लासों में जैव विविधता यानी जैव विविधता की जो जैव विविधता किसे कहते हैं, उसमें कमी के कारण, ठीक है, तो जो कमी है उसके लिए कुछ समाधान निकाला गया, तो उसी को हम लोग बोलते हैं वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, ठीक है। तो देखेंगे हम लोग सबसे पहले यहाँ बात करें वर्ष 1960-70 के दशकों में, ठीक है, पर्यावरण संरक्षकों ने वन्य जीवों की रक्षा के लिए नए कानूनों की मांग की थी, ठीक है। तब सरकार ने भारतीय वन्य जीव वन्य जीवन अधिनियम 1972 को लागू किया था। यानी कि 1960-70 के दशक में जो पर्यावरण के संरक्षक थे, जो पर्यावरण के चिंतक थे, उन लोगों ने जीवों की रक्षा के लिए, पेड़ पौधों की रक्षा के लिए एक कानून की, नए कानून की मांग की। तब भारत सरकार और केंद्र सरकार ने मिलकर, ठीक है, ने भारतीय वन्य जीवन अधिनियम 1972 को लागू किया था। इस अधिनियम के तहत संरक्षित प्रजातियों को एक अखिल भारतीय सूची तैयार की गई, यानी पूरे विश्व, पूरे भारत के अंतर्गत एक क्या कोई सूची तैयार की गई जो बची हुई संकटग्रस्त प्रजातियों के शिकार पर पाबंदी लगा दी गई। तो और जो बची हुई संकटग्रस्त प्रजातियां थी, जो पशु पक्षी थे, उन पर अब वो बचे रहें, इसके लिए उन लोगों ने पाबंद लगा दिया एवं वन्य जीवन के व्यापार पर भी रोक लगा दिया। ऐसा नहीं कि आप जो भी पेड़ पौधे पाएँ काट के ले जाएं, व्यापार करें, ठीक है, ऐसा उसके लिए भी रोक लगा दिया गया। वन्य जीवन के आवास को, ठीक है, कानूनी सुरक्षा प्रदान की गई। जो वह जो वन्य जीवन के आवास थे, जैसे घोंसले हैं, ठीक है, गुफाएं हैं, मांद हैं, बहुत सारे ऐसे पशु पक्षियों के, तो उनको आप तोड़ नहीं सकते थे। इसके लिए सरकार ने बड़ा पाबंद लगाया और उस पर कदम उठाया। तो उसके लिए 1972 में कौन सा अधिनियम बना था, वन, कौन सा वन बना था, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम। तो इसके बाद बात करेंगे, ठीक है, भारत के कई राज्यों तथा केंद्र सरकार ने नेशनल यानी राष्ट्रीय पार्क एवं वन्य जीवन अभयारण्य बनाए तथा कुछ कुछ खास जानवरों की सुरक्षा के लिए प्रोजेक्ट शुरू किए। जैसे बहुत सारे बाघ हैं, ठीक है, शेर हैं, चीता हैं, इनके लिए, ठीक है, प्रोजेक्ट यानी योजना की के तैयार किए गए। जैसे प्रोजेक्ट टाइगर थे, तो उसके अंतर्गत बहुत सारे इंपॉर्टेंट आते हैं, उसको हम लोग देखते हैं। ये अक्सर एग्जामों में ऑब्जेक्टिव के अंतर्गत पूछा जाता है। तो एक एक की बात करते हैं, खास खास चीज़ें। सबसे पहला क्या बनाया गया था, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ये कहाँ बनाया गया था, जिसे हम लोग जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान भी कहते हैं, नेशनल कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान भी कहते हैं। ये उत्तराखंड में है, ये बाघ संरक्षण के लिए बनाया गया था। वहीं सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल, इसमें कई जानवर थे, बाघ वगैरह भी थे, तेंदुआ वगैरह, इनकी भी संरक्षण के लिए बनाया गया था। और इसमें अगला है मानस राष्ट्रीय मानस टाइगर रिजर्व पार्क, ये असम में बनाया गया था, अक्सर एग्जाम पूछा जाता है, ठीक है। पेरियार टाइगर रिजर्व पार्क, ये भी बनाया गया था केरल में। सरिस्का, इसमें अगला है सरिस्का वन्य जीव पशु पशु विहार, जिसको हम लोग सरिस्का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बो, बोलते हैं, ये राजस्थान बनाया गया था। अगला है बच्चों बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, ये मध्य प्रदेश में बनाया गया था। और जो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है ये असम में है। ये एक सींग वाला गेंडा इसके लिए बहुत प्रसिद्ध है, तो अक्सर एग्जाम पूछ लिया जाता है एक सींग वाला गेंडा का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है, किस राज्य में है, ऐसा। तो उसका उत्तर क्या है, काजीरंगा और असम में। अगला है गिर राष्ट्रीय उद्यान, ये गुजरात में है, एशियाई शेरों के लिए है, ये जो विलुप्त हो गए हैं उनके लिए बनाया गया है। अगला है कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान जो सिक्किम में है, ठीक है, और आदि भारत के बाघ संरक्षण के लिए परियोजनाओं का इसके उदाहरण के तौर पे है। तो बहुत सारे ऐसे जो हमारे जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत बनाया गया था, ये सारे उसके लिए विशेष कार्य किए गए। तो इसी कड़ी तो और देखेंगे अगले कड़ी में वन्य और वन्य जीवन संसाधनों के प्रकार एवं वितरण, ठीक है, जो अगला आपका यूनिट वाइज मिलता है वो है वन्य एवं वन्य जीव संसाधनों के प्रकार एवं वितरण। क्या कह रहा है, भारत के अधिकतर वन एवं वन्य जीवन, ठीक है, या तो प्रत्यक्ष रूप में सरकार के अधिकार क्षेत्र में है या वन विभाग के जरिए सरकार के प्रबंधन में आते हैं, जिन्हें हम इस प्रकार बांट सकते हैं। यानी जो वन्य जीव है और वन्य जीव संसाधन ये भारत सरकार के अंतर्गत जो बनाई गई लिस्ट है, ठीक है, उसके अंतर्गत घोषित किए जाते हैं। तो वो कौन कौन से प्रकार के अंतर्गत आते हैं जिन्हें हम लोग इस प्रकार देख सकते हैं। एक तो है आरक्षित वन, ठीक है, आरक्षित वन किसे कहते हैं, रिजर्व यानी, ठीक है, ऐसे वन में शिकार और मानव गतियों पर पूरी तरीके से प्रतिबंध होता है, उसे आरक्षित वन कहा जाता है। जहाँ पर न मनुष्य जा सकता है न शिकार कर सकता है, ठीक है, ऐसे वन को आरक्षित वन की श्रेणी में गिना जाता है। देश में आधे से अधिक वन क्षेत्र आरक्षित वन घोषित किए गए हैं, संरक्षण की तह, ठीक है, घोषित किए गए हैं। संरक्षण की दृष्टि से आरक्षित वनों को सर्वाधिक मूल्यवान माना जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे उपजाऊ पेड़ पौधे लगाए जाते हैं, जीव जंतु जलाए जाते हैं, लोग नुकसान न पहुँचाएँ, इसलिए इसमें शिकार और मानव गतिविधियों की रोक होती है। अगला है बच्चों रक्षित वन, ठीक है, जिसे हम रक्षित वन बोलते हैं। ऐसे वन में शिकार और मानव गतिविधियों पर प्रतिबंध हो जा, होता है, परंतु उस वन पर निर्भर रहने वाले जो आदिवासी होते हैं, जो जनजातियाँ होती हैं, उनको छूट दी जाती है, पर लागू ना होकर ऐसे वन को रक्षित वन कहा जाता है। यानी जो रक्षित वन होता है, रक्षित वन में ऐसे वन होते हैं जिसमें शिकार और मानव गतिविधियों को रोक होती है, किंतु वहाँ पर जो रहने वाली आदिवासियाँ जनजातियाँ, जैसे संथाल है, गोंड है, खासी है, ये जनजातियाँ हैं, तो ये लोग रह सकते हैं क्यों, क्योंकि इनका निवास स्थान होता है, इनको निकाल देंगे तो कहाँ रहेंगे, इसलिए इनको रखा जाता है। देश के कुल वन क्षेत्र का एक तिहाई हिस्सा रक्षित वन के अंतर्गत आता है। इन वनों को अधिक नष्ट होने से बचाने के लिए इनकी सुरक्षा की जाती है, ठीक है। अगली कड़ी में है अवर्गीकृत वन। ऐसे वन न तो रक्षित वन होते हैं न ही आरक्षित वन के अंतर्गत आते हैं, उन्हें हम लोग अवर्गित वन की श्रेणी में रखते हैं या कहा जाता है, ठीक है। यह सभी प्रकार के वन और बंजर भूमि जो सरकार, व्यक्तियों और समुदायों के स्वामित्व में होते हैं, वही अवर्गीकृत वन कहे जाते हैं। तो ये जो हमारे यहाँ वन्य और वन्य जीवों के संसाधनों का प्रकार प्रकार बांटा गया है भारत भारत सरकार द्वारा जो प्रत्यक्ष रूप से बनाई गई सूची है उसके अंतर्गत तीन रूपों में बांटा गया है। एक तो बांटा गया बेटा अच्छो बच्चों आरक्षित वन के रूप में, दूसरा है रक्षित वन के रूप में और तीसरा है अवर्गीकृत वन के रूप में। तो ये आपका पूरा यहाँ तक था। तो अगली कड़ी में हम लोग चलेंगे कैसे समुदायों ने समुदाय और वन्य संरक्षण, ठीक है। इस बात को अब स्थानीय समुदाय में ने भी मान लिया कि संरक्षण से उनके जीवन यापन को लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है। इसलिए कुछ लोग लोग क्या करने लगे, सरकार के द्वारा जो कार्य चलाया जाए उसमें संरक्षण भी देने लगे, उनको साथ भी देने लगे। इसलिए इसलिए कुछ लोग कई जगहों पर सरकार के संरक्षण के प्रयासों के साथ भागीदारी भी कर रहे थे। जैसे राजस्थान के सरिस्का टाइगर रिजर्व पार्क में गाँव के लोगों ने खनन के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। जो राजस्थान में सरिस्का टाइगर रिजर्व पार्क बनाए जा रहे थे उसके उत्खनन के लिए जो भी, ठीक है, किया जा रहा था, इसके लिए भी लोगों ने विरोध किया था ये चीज़। अगला है, हिंदू धर्म और कई आदिवासी समुदायों ने प्रकृति पूजा की पुरानी परंपरा रही है। तो जो हिंदू धर्म है उसको आप जानते ही हैं, प्रकृति पूजा रे कई आदिवासी जनजाति है वो भी प्रकृति पूजा करते हैं। जंगलों में पवित्र पेड़ों के झुरमुट इसी परंपरा की गवाही देते हैं। यानी बहुत सारे ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जो क्या होते हैं, बहुत घने होते हैं, उनको लोग काटते पीटते नहीं। इसका उदाहरण यही है कि हिंदू धर्म और आदिवासी लोग इसकी पूजा करते हैं तो लोग इसको नुकसान नहीं पहुंचाते, ये चीज़ें। वहीं छोटा नागपुर के मुंडा और संथाल लोग महुआ और कदम्ब की पूजा करते हैं, ठीक है। जो छोटा नागपुर के लोग होते हैं क्या करते हैं, जो वहाँ की जनजाति है मुंडा और संथाल, ये लोग क्या करते हैं, जो महुए का पेड़ होता है, कदम्ब एक फूल होता है, ठीक है, उसकी पूजा करते हैं। इसी तरह उड़ीसा राज्य और बिहार के आदिवासी शादी के मौके पर इमली और आम की पूजा करते हैं। जो इमली का पेड़ होता है और आम की, आम का पेड़ होता है, इसकी पूजा करके तो अपने विवाह की जो रस्म होती है वो अदा करते हैं, ठीक है। ये एक तरीका से मानिए, हंसने वाली बात भी नहीं है कि आप ये समझ लीजिए कि हंस रहे हैं कि ये क्या है। ये लोग क्या है कि एक परंपरा बनी है जिससे हमारे पर्यावरण संरक्षण किया जा सके। तो हमारे जो समुदाय है वन और इसका संरक्षण में योगदान ये लोग देते हैं, तो इनके लिए हम लोग कृतज्ञ हैं ये चीज़ें। वहीं राजस्थान के बिश्नोई गाँव में चिंकारा, नीलगाय और मोर के मोर को क्या करते हैं, पूरे समुदाय का संरक्षण मिलता है और उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाते। जिस जैसे जो राजस्थान का बिश्नोई जाति है, ठीक है, तो वहाँ पे एक चिंकारा है और नीलगाय है और मोर है। ये क्या कर, जैसे चिंकारा वहाँ उसको वो लोग क्या मानते हैं, उसको अपना देवता मानते हैं, नीला नीला, ठीक है, हिरन होता है, तो उसको ये लोग क्या करते हैं, अपना देवता मानते हैं, काला चिंकारा वगैरह भी कहते हैं। जैसे कि एक कहा जाता है कि जो सलमान खान साहब की फिल्म आई थी हम साथ साथ हैं, उसमें उन्होंने इसका शिकार कर लिया था, तो उन्हीं के ऊपर जो हिट एंड रनर केस है वो भी चल रहा है, तो बिश्नोई जाति के द्वारा कराया गया था। ये चीज़ें नुकसान नहीं पहुंचाता है। तो ये लोग क्या करते हैं, अपने जो राजस्थान के लोग होते हैं, अपनी ये जो चिंकारा है, नीलगाय है, मोर है, इनके संरक्षण करते हैं, तो ये सरकार भी इनको साथ देती है। इसीलिए इसी प्रकार संरक्षण कार्य में समुदाय की भागीदारी का एक अच्छा उदाहरण चिपको आंदोलन भी है। तो आइए देखते हैं चिपको आंदोलन क्या है। ये प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। वर्ष 1973 में भारत के प्रसिद्ध पर्यावरणविद सुंदरलाल बहुगुणा, चंडी प्रसाद भट्ट और गौरी देवी के नेतृत्व में उत्तराखंड के चमोली ज़िले में, ठीक है, शुरू किया गया एक पर्यावरण रक्षा आंदोलन था। इसके अंतर्गत क्या किया जाता था, जब कोई भी किसान या कोई ठेकेदार पेड़ों को काटने आता था तो यहाँ के जो आंदोलनकारी होते थे वो पेड़ों से चिपक जाते थे और वो यही पेड़ों को चिपको के क्या कहा गया, पेड़ों को जो चिपकना हुआ क्या हुआ, कहा कहा गया, चिपको आंदोलन। तो पूरा ये क्या रहा बच्चों, समुदाय और समुदाय समुदायों ने भी वन को संरक्षण में अपना योगदान दिया। बहुत सारे ऐसे का ऐसे उदाहरण हैं जो बहुत सारी जनजातियां हैं जो हमारे पर्यावरण संरक्षण में योगदान देती हैं, इसलिए हम उनके कृतज्ञ हैं जो हमारी जैविकता को बनाए रखते हैं। तो ये पूरा आपका चैप्टर यहीं से समाप्त होता है, जिसके अंतर्गत हम लोगों ने वन्य जीव एवं वन्य जीव संसाधन के अंतर्गत अध्ययन किया। अगर आपको यहाँ तक कोई भी समस्या हुई है तो आप मुझे अवगत करें, मैं इसका समाधान करूँगा बच्चों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।